आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ मेथी की बहुत ही खस्ता करारी पूड़ी की recipe. खाने में बहुत ही चटपटी होती है। आप इसे ब्रेकफास्ट बच्चों के टिफ़िन या स्नैक्स के रूप में बना सकते हैं। ये बहुत ही चटपटी और टेस्टी बनती है, तो आप सभी इसे ज़रूर ट्राई करें। हेलो दोस्तों, मैं हूँ सरोज, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ मेरे चैनल Saroj Ka Kitchen में। तो चलिए आज की ये recipe स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम मेथी लेंगे। मेथी के पत्तों को मैंने पहले ही तोड़ लिया था। ध्यान रहे हमें मेथी के डंठल को नहीं लेना है, वरना पूरी जो है फूलेगी नहीं। सिर्फ हमें पत्ते चाहिए। तो हम क्या करेंगे, इसको हम अच्छे से धो लेंगे। यहाँ मैंने बड़े बर्तन में ले लिया, इसमें नमक डाल देंगे। नमक डालने से क्या होगा, मेथी का थोड़ा सा कड़वापन कम हो जाएगा, तो आप ज़रूर डालें। पानी डालकर इसको अच्छे से हम धोएंगे डुबो डुबो कर, ताकि जो मिट्टी हो कचरा हो निकल जाए सारे हमारे मेथी में से। अब अच्छे से इसको साफ़ करके धो ले। यहाँ पर मैंने इसको अच्छे से धो लिया है। अब हम क्या करेंगे, एक बर्तन में इसको हम निकाल लेंगे। यहाँ पर एक छन्नी लिया है। अब इसको हम क्या करेंगे, सारा पानी निचोड़ते हुए निकालेंगे एक बर्तन में। यहाँ पर मैंने सारे पत्तों को निकाल लिया है अच्छे से। यहाँ मैंने निकाल लिया है। अब इसको हम क्या करेंगे, काटेंगे। इसको हमें बारीक काटना है, ताकि जब हम आटा साने तो बहुत ही आसानी से ये उसमें मिल जाए। हमें बारीक काटना है अपने मेथी को। इसी तरह हम सारे मेथी को काट कर तैयार कर लेंगे। तो ये देखिए मैंने सारे मेथी को काट लिया है, तैयार कर लिया है। उसको साइड में रखेंगे। हम एक चटनी तैयार करेंगे। यहाँ मैंने ग्राइंडिंग जार लिया है। इसमें मैं ले रही हूँ अदरक, हरी मिर्च, हरा धनिया, एक चम्मच जीरा। अब सारे मसालों को हम पीस लेंगे। मिर्ची आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं, अगर आपको कम तीखा खाना है तो। मैंने थोड़ा ज़्यादा लिया है। और थोड़ा सा पानी डालेंगे, दो तीन चम्मच, इसका हम पेस्ट बना लेंगे। ये देखिए मैंने पेस्ट बनाकर तैयार कर लिया है। हमारा पेस्ट तैयार हो चुका है। अब चलिए हम आटा लगाएंगे। तो यहाँ मैंने दो से अढ़ाई कप आटा लिया है। अजवाइन लेंगे, हाथों के बीच क्रश करके डाल देंगे। साथ ही हम कुछ मसाले डालेंगे। हल्दी पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर। अब इसमें डालेंगे हम एक चम्मच ऑयल। सारी चीज़ों को अच्छे से हम मिलाएंगे।
ऑयल डालने से क्या होगा कि हमारा जो पूड़ी है थोड़ा खस्ता और क्रिस्पी बनेगा। साथ ही हम डाल देंगे दो चार चम्मच बेसन। बेसन से पूड़ियाँ जो है बहुत ही खस्ती और टेस्टी बनती हैं, तो ज़रूर डालें। स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे, अच्छे से मिलाएंगे। मिलाने के बाद हम क्या करेंगे कि इसमें अपना हरा चटनी डालेंगे जो मैंने बना के रखा था। साथ ही में डाल देंगे अपने हम मेथी के पत्ते जो मैंने काट के रखा। इसको अच्छे से हम आटे के साथ सानेंगे। ध्यान रहे पानी हमें एक बार नहीं डालना है। अब थोड़ा थोड़ा करके हम पानी डालेंगे, एक डो लगाकर तैयार करेंगे। हमें थोड़ा सा टाइट डो लगाना है, ज़्यादा नरम नहीं। तो थोड़ा थोड़ा पानी डालते जाएंगे और डो लगा लेंगे। ये देखिए मैंने अच्छे से इसको मिला लिया है। इसको अच्छे से हम मसलते हुए गूँथेंगे आटे को, ताकि आटा जो है हमारा सॉफ्ट हो जाए। ये देखिए हमारा आटा जो है बहुत ही अच्छा सॉफ्ट हो चुका है। मैंने बहुत ही अच्छे से इसको मिला लिया है। उसको ढक कर रखेंगे 10 से 15 मिनट के लिए रेस्ट पर, ताकि आटा अच्छे से सेट हो जाए। ये देखिए 10 से 15 मिनट हो चुका है। एक बार और आटे को मिला लेंगे हम और थोड़ा सा ऑयल डालेंगे, चिकना कर लेंगे अपने आटे को। ये देखिए मैंने अपने आटे को चिकना कर लिया है। अब हम पूड़ी बनाएंगे। छोटे छोटे हम इसमें से लोई काटेंगे। पूड़ी आप अपने हिसाब से छोटा बड़ा कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने एक बड़े नींबू का आकार का बनाया है। इसी तरह हम सारी लोइयाँ बनाकर तैयार करेंगे। ये देखिए मैंने सारी लोइयाँ बना ली है। अब हम बेलेंगे। तो यहाँ मैंने चकला और बेलन लिया है। अब हल्का सा हम लोई में ऑयल लगाएंगे और बेलेंगे। और पूरी थोड़ी सी मोटी ही रखनी है, ज़्यादा पतला नहीं बेलना है, नहीं ज़्यादा पतला नहीं ज़्यादा मोटा। ऐसे हम सारी पूड़ियाँ बेलकर तैयार करेंगे। ये देखिए इसी तरह का हमें सारी पूड़ियाँ बेलकर तैयार करनी है। ये देखिए मैंने यहाँ पे इतनी सारी पूड़ियाँ बेल ली है। इसी तरह सारी पूड़ियाँ बेलेंगे तो फिर इसको हम फ्राई करेंगे। यहाँ मैंने तेल पहले ही रख दिया था गर्म होने के लिए। तेल हमारा गर्म है। जब आप पूड़ी डालें आपका फ्लेम जो है हाई होना चाहिए। अब हाई फ्लेम में जैसे हमारी पूड़ियाँ ऊपर आएंगी इसको हल्का सा हम दबाएंगे ताकि पूड़ी अच्छे से फूल जाए। जैसे हमारी पूड़ी फूल जाएंगे इनको हम पलट देंगे। इसी तरह हम सारी पूड़ियों को फ्राई करेंगे। अगर आपको ज़्यादा क्रिस्पी खाना पसंद है तो यहाँ पे थोड़ा सा फ्लेम को लो कर दीजिए और पूड़ी डालते टाइम फ्लेम को हाई रखिए। ये देखिए बहुत ही हमारी खस्ता करारी पूड़ियाँ बनके तैयार है। इसी तरह हम बाकी पूड़ियाँ भी तलकर तैयार करेंगे।
तेल हमारा गर्म ही है। तेल अगर ज़्यादा गर्म रहेगा तो पूड़ियाँ बहुत ही अच्छे से फूल जाएँगी और बेसन की वजह से हमारा जो पूड़ी है बहुत ही खस्ता बनेगा। ये देखिए, पलट देंगे। इसी तरह हम सारी पूड़ियाँ तल लेंगे। तो ये हमारी पूड़ियाँ तैयार हो चुकी है, निकाल लेंगे। तो तैयार है हमारे बहुत ही टेस्टी मेथी की खस्ता करारी पूड़ियाँ। ये देखिए, आप देख सकते हैं कितना अच्छा लग रहा है। इसी तरह हम बाकी की पूड़ियाँ भी तैयार कर लेंगे। आप अब इसे गर्मा गर्म सर्व कीजिए, ये सबको बहुत ही पसंद आएगी। अपने पराठे तो बनाए ही होंगे, पर मेरे कहने से ये मेथी की पूड़ी ज़रूर बनाएं। आप सभी को और आपके परिवार को बहुत ही पसंद आएगा। ये देखिए, मैं तोड़ के दिखाती हूँ पूड़ी जो है कितना खस्ता और क्रिस्पी बना है। लंबे टाइम तक भी ये पूरी सॉफ्ट नहीं पड़ेगी, ऐसे ही फूली फूली बनी रहेंगी। तो तैयार है हमारे बहुत ही टेस्टी मेथी की पूड़ी। तो आप सभी ज़रूर ट्राई करें और ट्राई करने के बाद अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल ना भूलें। साथ ही में घंटे का बटन दबाते जाए ताकि जब भी मेरा नया वीडियो आए सबसे पहले आपके पास पहुँचे। तो दोस्तों, अगर आपको कोई भी ऐसी रेसिपी चाहिए तो मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं, मैं कोशिश करूँगी शेयर करने के लिए। तो मिलते हैं फिर से एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय दोस्तों।